हेलो नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहां पर स्वागत है। दोस्तों आज है 27 अक्टूबर और हम लोग यहां पर आज झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस जो भी हो सकते हैं वो हम लोग यहां पर आज देखेंगे। ठीक है, तो आज दीपावली भी है तो आप सभी लोगों को यहाँ पर दीपावली की शुभकामनाएं। ठीक है, आगे भी आप जो है आज दीप जलाते रहें अपने जीवन में। ठीक है, और यही शुभकामनाएं के साथ जो है वो आप भविष्य में बेहतर करें, आगे भी जो है वो अपना नाम रोशन करें। ठीक है, चलिए यहाँ पर तो है आज यहाँ पर 27 अक्टूबर का जो है करंट अफेयर्स है हम लोग वो देखते हैं। ठीक है, और डेली मॉर्निंग में छः बजे जो है वो यहाँ पर करंट अफेयर्स की वीडियो जो है वो देखा करिए। ठीक है, और पीडीएफ के लिए जो है आप यहाँ पर शाम को सात बजे जो मिल जाएगी, Telegram group का लिंक नीचे होगा वहाँ पर क्लिक कर लीजिए और ज्वाइन कर लीजिए ग्रुप को, और शाम के सात बजे वहाँ पर पीडीएफ जो है आपको मिल जाएगी। तो चलिए आज का यहाँ पर महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स का क्वेश्चन जो भी हो सकता है हम लोग यहाँ पर देखते हैं। और आज का सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर देखिए आपका है, झारखंड सरकार आवासीय स्कूल में कितने बच्चों को मुफ्त व मे, मुफ्त मेडिकल व इंजीनियरिंग की फ्री कोचिंग की सुविधा उपलब्ध कराएगी? ठीक है, झारखंड सरकार आवासीय स्कूल में कितने बच्चों को मुफ्त मेडिकल व इंजीनियरिंग की फ्री कोचिंग की सुविधा उपलब्ध कराएगी? ठीक है, तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चार सौ, कुल 400 बच्चों को जो है यहाँ पर झारखंड राज्य सरकार मुफ्त में, ठीक है, मेडिकल व इंजीनियरिंग की फ्री कोचिंग की सुविधा जो है वो उपलब्ध कराएगी। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो राज्य में कल्याण विभाग के अधीन चलने वाले, ठीक है, जितने सारे आवासीय विद्यालय हैं के बच्चों को सरकार इंजीनियरिंग और मेडिकल की कोचिंग जो है वो यहाँ पर मुफ्त में कराएगी। ठीक है, जो कल्याण विभाग की ओर से चलाए जा रहे हैं। ठीक है, उन्हीं स्कूलों में सिर्फ यहाँ पर जो है वो बच्चों को फ्री में इंजीनियरिंग और मेडिकल की कोचिंग मुफ्त कराई जाएगी। चलिए अगले क्वेश्चन में यहाँ पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपका है जनजातीय एटलस, ठीक है, जिसको ट्राइबल एटलस भी कहते हैं, का विमोचन किसने की है? ठीक है, ट्राइबल एटलस, जनजातीय एटलस का विमोचन किसने की है? ठीक है, तो ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पर, और आपका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। रघ-, सीएम रघुवर दास ने यहाँ पर जो है वो इस बुक का, आ, इस एटलस का यहाँ पर जो है वो विमोचन किया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देख लीजिए इसके बारे में, आ, जो ट्राइबल एटलस है उसके बारे में यहाँ पर, तो डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजाति कल्याण शोध संस्थान रांची द्वारा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा एटलस को तैयार किया गया है। ठीक है, तो ये डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजाति कल्याण शोध संस्थान रांची में स्थित है, उसके द्वारा जो है ये तैयार किया गया है। ठीक है, इस एटलस में सभी जनजातीय समुदायों से संबंधित आंकड़े, ग्राफ, मैप आदि का एक स्थान पर उपलब्ध कराया गया है।
तो जितने सारे यहाँ पर पिछड़े जाति के लोग हैं, ठीक है, पिछड़े वर्ग के लोग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के अल्पसंख्यक हैं, उन सभी लोगों का यहाँ पर जो भी ज़रूरतमंद आंकड़े हैं वो इस एटलस में जो है वो यहाँ पर शामिल किया गया है, ठीक है। तो इसलिए इसका नाम रखा गया है ट्राइबल एटलस या फिर जनजातीय एटलस, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, राज्य सरकार द्वारा आयोजित प्रतियोगिता परीक्षा में किसे शुल्क से मुक्त किया गया है, ठीक है। अब उस यहाँ इन्हें जो है वो अब आ, कोई भी जो है राज्य सरकार में जितनी सारी प्रतियोगिता परीक्षा होगी उनमें उस उन उसमें जो है वो इनको पैसा जो है वो नहीं पेमेंट करना होगा, कोई भी भुगतान जो है वो नहीं करना होगा। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दिव्यांग लोगों को यहाँ पर राज्य सरकार द्वारा आयोजित जितने सारी प्रतियोगिता परीक्षा होंगे उसमें उनको जो है वो शुल्क जो है वो कोई भी यहाँ पर देना नहीं होगा, ठीक है। वो मुफ्त में यहाँ पर अब आवेदन जो है वो कर सकेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर आपका, राज्य में तैराकी गोताखोरी की के प्रशिक्षण के लिए सरकार ने किससे एमओयू की है, ठीक है। किससे एमओयू की है, करार किसके साथ यहाँ पर राज्य सरकार की है, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, एन I W S Goa, ठीक है, ठीक है। एन I W S का फुल फॉर्म क्या है, National Institute of Water and Sports, ठीक है। तो National Institute of Water and Sports Goa के साथ जो है झारखंड सरकार यहाँ पर एमओयू की है, एमओयू हुआ है, करार हुआ है तैराकी और गोताखोरी के प्रशिक्षण के लिए यहाँ पर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं डिटेल्स में हम लोग। N I S N I W S Goa जो है वो इसका फुल फॉर्म है National Institute of Water and Sports, ठीक है। इसकी स्थापना जो हुई थी 1990 में की गई थी, ठीक है। और गोवा के बारे में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, सीएम कौन है, प्रमोद सावंत है, ठीक है। सीएम कौन है, प्रमोद सावंत है। गवर्नर जो है मृदुला सिन्हा है, ठीक है। 2014 से जो है अभी तक वहाँ पर गवर्नर वही है, ठीक है, मृदुला सिन्हा। और गोवा की स्थापना कब हुई थी, 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को, ठीक है। यहाँ पर जो है वो डेट याद रखना है, गोवा डे मनाया जाता है 30 मई को, ठीक है। तो यहाँ पर ये इतना सारा जो है आपको गोवा से जानकारी मिलती है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, शर्ट पैंट साड़ी योजना का शुभारंभ कहाँ किया गया है, ठीक है। शर्ट पैंट साड़ी योजना का शुभारंभ कहाँ किया गया है, ठीक है। ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पर और इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। शर्ट पैंट साड़ी योजना का शुभारंभ यह रांची में, रांची के मोराबादी मैदान में यहाँ पर इसकी शुरुआत जो है वो यहाँ पर रघुवर दास हमारे मुख्यमंत्री ने की है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं।
नगर निगम के तहत जो है यहाँ पर कार्यरत सड़क एवं नाली सफाई, सीवरेज कार्य से जुड़े श्रमिक के रूप में निबंधित श्रमिकों के बीच पैंट शर्ट साड़ी योजना के अंतर्गत जो है वो यहाँ पर पैंट शर्ट का कपड़ा तथा साड़ी का जो है वितरण किया गया है। तो जो लोग नगर निगम में यहाँ पर कार्यरत हैं, जो सड़क एवं नाली की सफाई करते हैं, सीवरेज से जुड़े हुए कार्य करते हैं और जो श्रमिक के रूप में निबंधित श्रमिकों के बीच जो है वो यहाँ पर पैंट शर्ट साड़ी योजना के अंतर्गत जो है वो शर्ट, पैंट शर्ट और का कपड़ा यहाँ उनको दिया गया है। जो पुरुष हैं उनको पैंट शर्ट का कपड़ा दिया गया है और जो महिलाएं हैं उनको यहाँ पर साड़ी दी गई है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य सीनियर अंतर जिला महिला फुटबॉल प्रतियोगिता में कौन सी टीम चैंपियन बनी है? झारखंड राज्य सीनियर अंतर जिला महिला फुटबॉल प्रतियोगिता में कौन सी टीम चैंपियन बनी है? ठीक है, तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, रांची टीम जो है वो चैंपियन बनी है और किसे हराकर बनी है? रामगढ़ को हराकर बनी है। ठीक है, तो दस जीरो से जो है वो रांची ने रामगढ़ को हराया है। ठीक है, तो यहाँ पर झारखंड राज्य सीनियर अंतर जिला महिला फुटबॉल प्रतियोगिता जो है वो रांची टीम चैंपियन बनी है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो रामगढ़ को दस जीरो से हरा कर जो है वो रांची महिला टीम राज्य चैंपियन बनी है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर आपका, ग्लोबल एक्टिव सिटी की सूची में किस झारखंड के किस शहर को शामिल किया जाएगा? ग्लोबल एक्टिव सिटी, ठीक है, ग्लोबल एक्टिव सिटी क्या होता है मैं ये भी आप आपको यहाँ पर बताऊंगा। ठीक है, और तो ग्लोबल एक्टिव सिटी की सूची में झारखंड को, झारखंड का किस शहर का जो है यहाँ पर शामिल किया जा रहा है। ठीक है, तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बोकारो को। ठीक है, तो बोकारो को ग्लोबल एक्टिव सिटी की सूची में जो है यहाँ पर ऐड किया जा रहा है। ठीक है, तो विश्व में कुल अभी तक जो है वो दस एक्टिव सिटी है। ठीक है, कुल जो अभी तक है विश्व में कुल दस एक्टिव सिटी को जो है यहाँ पर उसमें शामिल किया गया है। अब उसमें जुड़ने वाला नाम जो है वो बोकारो सिटी होगा यहाँ पर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए थोड़ा डिस्क्रिप्शन में इसके बारे में देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी से संबद्ध इकाइयों को खेल कार्यक्रम के तहत बोकारो का नाम ग्लोबल एक्टिव सिटी की सूची में चयन किया गया है। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी से संबद्ध इकाइयों को खेल कार्यक्रम के तहत, ठीक है, बोकारो का नाम जो है वो ग्लोबल एक्टिव सिटी की सूची में यहाँ पर चयन किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर रहेगा, बोकारो को यहाँ पर जो है वो ग्लोबल एक्टिव सिटी के सूची में इसको शामिल किया जाएगा। ठीक है, चलिए अगले यहाँ पर चलते हैं और आंसर ऑफ द डे देखते हैं। मैंने कल आपसे जो है प्रश्न पूछा था, ठीक है, साक्षर भारत अभियान के तहत जो है झारखंड की कितनी पंचायतें साक्षर घोषित की गई हैं, कितनी पंचायतें घोषित की गई हैं? तो इसका आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। 406 पंचायत जो है वो यहाँ पर आपकी साक्षर घोषित की गई हैं, ठीक है। कुल पंचायत जो है वो कितनी घोषित की गई है? 406 पंचायत जो है वो यहाँ पर आपकी साक्षर घोषित की गई है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं। आपको यहाँ पर कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइएगा, आपको आता है या नहीं आता है, आप कमेंट करके गेस करके भी बताइए आप सही आंसर जो है वो क्या होगा, ठीक है। कल जो है बहुत कम लोगों ने, आप लोगों ने कमेंट किया, आंसर शायद नहीं आप लोगों को पता होगा, भूल गए होंगे, ठीक है। आप उसको याद रख लीजिएगा, ठीक है। और इसमें जो भी आपको आंसर आता है, लगता है कि ये आंसर होगा, तो आप कमेंट जरूर करिए। रांची स्टेशन को स्वच्छता में कौन सा स्थान मिला है, ठीक है, कौन सा स्थान मिला है? साठवां, इकसठवां, बासठवां या फिर तिरसठवां, ठीक है, ये आपको बताना है। रांची रेलवे स्टेशन को, ठीक है, रांची स्टेशन जो है वो स्वच्छता में कौन सा स्थान उसको प्राप्त हुआ है? साठ, इकसठ, बासठ या तिरसठवां। तो इसका आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर यहाँ पर कमेंट करिएगा, सही आंसर जो है वो बताइएगा अगर आपको पता है तो, ठीक है, और नहीं पता है फिर भी आप कमेंट करिएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी, और तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और Telegram group जो है ज्वाइन कर लीजिए, आपको नीचे लिंक जो है वो मिल जाएगा। और दिवाली जो है वो आप अच्छे से मनाइए।